नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज बात करने वाला हूँ मैं HDFC BANK के बारे में, क्योंकि मैं पिछले कुछ दिनों से मतलब पिछ-, कुछ दिनों मतलब करीबन करीबन, अ, दो हफ्ते के पहले एक वीडियो बना के आपको दिया था कि इंडियन मार्केट में, अ, एक नया मतलब फिर से एक नया गिरावट के, अ, कारण बन सकते हैं। ये जो न्यूज़ है ऑब्वियसली अभी तक ऑफिशियली नहीं आया है, तो मुझे लगता है जो मार्केट में जो इन्फ्लेशन चल रहा है, मतलब अमेरिकन बाजार में उसी का प्रॉब्लम, अ, अभी भी चल रहा है, तो इंडियन मार्केट में भी उस तरीके से प्रॉब्लम फ्यूचर में आने वाला है। तो अभी से मुझे लग रहा है उसी का संकेत, अ, HDFC BANK ने ऑलमोस्ट दे चुके हैं। तो वो क्या चीज़ है और मतलब चीज़ मतलब वो क्या डेटा है और किसके लिए मार्केट में फिर से एक बार गिरावट की संकेत हो सकते हैं। अभी देखिए फाइनल अनाउंसमेंट नहीं किया गया है, मैं आपको नहीं कह रहा हूँ कि कल जाके मार्केट गिर जाएगा, परसों जाके गिर जाएगा, मैं ये बात नहीं कह रहा हूँ। मैं जब इस न्यूज़ आ जाएगा तब देखना मार्केट में एक ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल सकता है। ज़बरदस्त मतलब कोरोना के जैसा गिरावट नहीं होगा, फिर भी देखिए थोड़ा सा रिकवरी हो सकता है, क्योंकि 2018 में इस तरीके से प्रॉब्लम के इशू से, अ, एक अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला था। मगर इसमें कोई मार्केट ख़त्म नहीं होगा, जितना गिरावट हो सब समय मतलब, अ, ऑब्वियसली उसी समय में आपको अपॉर्चुनिटी ढूंढना होगा, मतलब आपको फ़ायदा उसी टाइम में ही मिलेगा। देखिए आप हाई लेवल में कभी भी बाय मत करना, थोड़ा सा वेट कर लेना, पेशेंस के साथ बने रहना। जब कभी ना कभी मार्केट तो गिरेगा ही, थोड़ा सा रिकवरी तो करेगा ही, उस टाइम में अच्छा खासा स्टॉक में बाई करने के लिए सोचना। और उसी से एक नंबर वन कंपनी है HDFC BANK. तो HDFC BANK जो है वो करीब, सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, HDFC जो BANK है वो एक ज़बरदस्त BANK है, इंडिया का नंबर वन प्राइवेट BANK है। तो इसका एक, एक ब्रेकिंग न्यूज़ यहाँ पे आ चुके हैं, उसी का इम्पैक्ट, मुझे लगता है आज के दिन थोड़ा सा देखने को मिला और फ्यूचर में भी उसका इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। तो चलो देख लेते हैं वो न्यूज़ क्या है और इसके इम्पैक्ट फ्यूचर में किस तरीके से देखने को मिलेगा, उसी का बारे में यहाँ पे बात करने वाला हूँ। तो चलो फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले यही कहूँगा, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल भी कर दीजिएगा, क्योंकि आपको daily basis stock market information और अपडेट्स चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। देखिए ये न्यूज़ जो आ, आया था वो दिसंबर में आया था, सेकेंड दिसंबर में। आप बहुत सारे दोस्त मुझे कमेंट करते रहते हैं, सर आप, आप पुराना क्यों न्यूज़ दिखाते रहते हैं। देखिए सर मैं एक बात आपको यही कहूँगा कि न्यूज़ पुराना भी हो और नए भी हो, एक दिन, दो दिन, चार दिन का न्यूज़ भी हो, आप उस न्यूज़ का इम्पैक्ट को देखना चाहिए। वो न्यूज़ फ्यूचर में किस तरीके से आपको सस्टेनेबल परफॉर्मेंस देने वाला है कि नेगेटिव परफॉर्मेंस देने वाला है, तो उसी के ऊपर मैं बात कर रहा हूँ, उसी के ऊपर मैं बात करता रहता हूँ। न्यूज़ कभी भी हो, दो दिन पहले का हो, एक दिन बाद का हो, आज का हो, कुछ भी हो, आप प्लीज़ सर मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा, आप उसको छोड़िए, आप एक बार उस न्यूज़ का इम्पैक्ट देख लीजिए। तो मुझे इस कंपनी का इम्पैक्ट एक ऑब्वियसली कुछ इम्पैक्ट देखने को मिला, तो इसीलिए मैं इस न्यूज़ को कवर कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए HDFC BANK, यहाँ पे देखिए हाइक्स फिक्स डिपॉजिट रेट, मैं पहले ही बता चुका था, मैं वीडियो इसके ऊपर अलग से बना चुका था कि जो इंटरेस्ट रेट, जो इंटरेस्ट रेट है तो वो बढ़ाने वाले हैं बैंकिंग सेक्टर, क्योंकि देखिए बैंकिंग सेक्टर को पैसे चाहिए तो इंटरेस्ट रेट बढ़ाना ही पड़ेगा। अगर देखिए इंटरेस्ट रेट बढ़ गया तो दो तरीके से प्रॉब्लम होगा, मार्केट क्यों गिरेगा उसका एक अंदाजा मैं आपको दे देता हूँ। इंटरेस्ट रेट बढ़ गया तो आप क्या करेंगे, जितने सारे इन्वेस्टर हैं आप Stock Market में क्यों इन्वेस्ट करेंगे। इंटरेस्ट मान के चले अभी फाइव परसेंट है, तो अभी आपको बोला जाए कि आपको फाइव पॉइंट फाइव परसेंट मिलेगा, मतलब पॉइंट फाइव परसेंट तो आपको ज़्यादा मिल रहा है ना, तो आप क्यों Stock Market में इन्वेस्ट करेंगे, क्यों आप म्यूचुअल फंड करेंगे, आप रिस्क क्यों लेंगे। तो आप कहेंगे सर मैं तो श्योर श्योर शॉर्ट में मतलब श्योर प्रॉफिट मिलेगा, हम बैंकिंग में निवेश कर देता हूँ, मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। तो इसलिए इंटरेस्ट रेट बढ़ने से मार्केट में एक गिरावट का अंदाज़ा आपको देखने को मिलेगा। तो इसी जो कारण है, हर कोई कस, मतलब, मतलब हर कोई जो इन्वेस्टर है वो चाहेंगे BANK में निवेश करे, क्योंकि BANK में इंटरेस्ट ज़्यादा मिलेगा, Stock Market में इतना रिस्क लेकर क्यों निवेश करूँ, तो इसीलिए Stock Market से सब निकल जाएंगे और ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए 2018 में इसी तरीके से कुछ परफॉर्मेंस हुआ था, तो ज़बरदस्त एक गिरावट हुआ था, उसी का परफॉर्मेंस 2018 में आपको दिखाऊंगा चार्ट पैटर्न में। तो आप समझ सकते हैं मैं किसके ऊपर बात कर रहा हूँ। तो इसका गिरावट अभी भी ऑफिशियली न्यूज नहीं आया है, मतलब अभी ऑफिशियली अभी भी हर फाइनेंशियल सेक्टर, हर BANK सेक्टर में इंटरेस्ट रेट अभी तक नहीं बढ़ा है। सिर्फ HDFC BANK ने थोड़ा सा हाई करने के लिए सोचा है, थोड़ा सा हाई करने का एक न्यूज़ पब्लिश किया है, तो इसी के बारे में यहाँ पे बात कर रहा हूँ। तो देख लीजिए, HDFC bank has increase interest rate, मैं पहले ही बता चुका हूँ कौन किसके ऊपर, आप देख सकते हैं फिक्स डिपॉजिट के ऊपर, मतलब जितने सारे एफडी है उसके ऊपर इंटरेस्ट रेट बढ़ाने वाला है। मैं पहले ही बता चुका हूँ इंटरेस्ट रेट अगर बढ़ जाए, अगर ज़्यादा बढ़ा दे बैंकिंग सेक्टर, तो फायदा बैंकिंग सेक्टर का होगा, ऑब्वियसली बैंकिंग सेक्टर का भी होगा, मगर जितने सारे निवेशक है Stock Market में निवेश करते हैं वो क्या करेंगे, वो Stock Market से निकल जाएंगे, क्योंकि उसको उसको लगेगा कि सर Stock Market में इतना हाई हाई रिस्क लेके क्यों काम करूँ, मुझे रिटर्न अच्छा खासा बैंकिंग में मिल रहा है तो मैं बैंकिंग में निवेश करूंगा ना। तो इसलिए इसके ऊपर इम्पैक्ट तो जरूर पड़ने वाला है। तो इसी का एक इम्पैक्ट यहाँ पे देखने को मिला है। फर्स्ट दिसंबर से इस को अनाउंसमेंट किया गया है, इंटरेस्ट रेट फिक्स्ड डिपॉजिट में बढ़ाने वाला है। दो कितना बढ़ाने वाला है वो देख लीजिए। According to the bank website, website के हिसाब से यहाँ पे देखिए bank is now offering 2.5% interest rate deposit with a में जो मैच्योरिटी है उसके करीबन seven to twenty nine days में थ्री परसेंट का इंटरेस्ट करने वाला है, बढ़ाने वाला है, मतलब 2.50 से डायरेक्ट थ्री परसेंट इंटरेस्ट देने वाला है, एक ज़बरदस्त इंटरेस्ट बनने वाला है। तो मुझे लगता है ये इम्पैक्ट मार्केट में एक नेगेटिव न्यूज़ ज़रूर बन सकते हैं, तो उसी का इम्पैक्ट आज के दिन देखने को मिला। तो यहाँ पे सारे डिटेल्स उसी तरीके से कुछ बताया गया है, आप इस डिटेल को देख सकते हैं। मैं सिर्फ आपको मोटा-मोटी एक अंदाज़ा आपको दे चुका हूँ। आशा करता हूँ मेरा इस आ, कहने का मतलब आप समझ चुके हैं। इंटरेस्ट रेट अगर बैंकिंग सेक्टर बढ़ा दिए, फाइनेंस सेक्टर बढ़ा दिए, तो उसका इम्पैक्ट Stock Market में जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि Stock Market से सब निकल जाने के सोचेंगे और बैंकिंग में निवेश करने के, फाइनेंस में निवेश करने के लिए सोचेंगे, तो इसी का इम्पैक्ट मार्केट में भी देखने को मिलेगा। तो आज के दिन उसी इसीलिए देखिए Stock Market में आज के दिन मार्केट अच्छा खासा अप ट्रेंड में ओपन हुआ, मगर उसके बाद थोड़ा सा रिकवरी हुआ। आप HDFC bank के चार्ट पैटर्न देख लेंगे तो वन डे के चार्ट पैटर्न आपको मैं दिखा दूं तो करीबन करीबन यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट किस तरीके से जाम हुआ था। मार्केट का ऑब्वियसली एक पॉजिटिव न्यूज़ बैंकिंग के लिए भी है, क्योंकि बैंक में ज़्यादा निवेश जाएगा तो बैंक का ही फायदा है, मगर Stock Market में तो नेगेटिव है ना। तो इसलिए देखिए अच्छा खासा एक रिकवरी हुआ, हर कोई सेक्टर में रिकवरी हुआ था। Nifty में भी अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला था, बैंक सेक्टर Sensex भी थोड़ा सा डाउन हुआ था। तो इसका इम्पैक्ट देखिए, ये तो अप्स एंड डाउन मूवमेंट तो चलते रहेंगे इंटरडे में, आपको लॉन्ग टर्म के लिए सोचना चाहिए। तो लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी के बारे में सिर्फ एक ही बात कहूँगा, फाइव स्टार रेटिंग वाला कंपनी है, आंख बंद करके भरोसा कर सकते हैं। देखिए आंख बंद करके भरोसा मतलब Stock Market में तो आ, गलती ये होगा, मैं जरूर मानता हूँ, मगर जितने सारे कंपनीज है उससे कंपैरिजन करके आप इस कंपनी में निवेश करेंगे तो आपको जरूर फायदा मिलेगा। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आंख बंद करके भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि इसका परफॉर्मेंस नंबर वन कंपनी है। HDFC bank जो है इंडिया का लीडिंग प्राइवेट सेक्टर बैंकिंग, वो भी नंबर वन में। तो इस कंपनी का जो इम्पैक्ट है अब अभी आपको पता चलेगा, देख लीजिए, आप खुद देख लीजिए। कंपनी का जो फाइनेंशियल रिपोर्ट है एक बार एक बार आपको दिखा देता हूँ, वेट करना थोड़ा सा। हाँ अभी देख लीजिए कंपनी का जो रेवेन्यू के बारे में बात करूँ, कितना शानदार कंपनी ने रेवेन्यू यहाँ पे कमाया, देख लीजिए कितना शानदार। 73,000 करोड़ था, अभी कितना बना one lakh twenty eight thousand crore. हर साल में कंपनी का ग्रोथ हो रहा है, हर साल में। साथ ही साथ नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ, प्रॉफिट भी देख लीजिए, प्रॉफिट यहाँ पे कम नहीं हुआ, कंपनी का मार्जिन नहीं कम हुआ, हर साल में कंपनी प्रॉफिट ग्रोथ कर रहा है। 15,000 से अभी बन चुके thirty one thousand eight hundred crore.
मतलब कितना शानदार परफॉर्मेंस आपको दे रहा है। साथ ही साथ ईपीएस के बारे में बात करूँ, अर्निंग पर शेयर थोड़ा सा थोड़ा सा यहाँ पे कम देखने को मिला, 83 था, देखिए 2018 में 71 था, अभी अभी कितना बना, 57 बना। और इसका भी रिटर्न ऑफ इक्विटी देख लीजिए, रिटर्न ऑफ इक्विटी भी देखिए शानदार है, 15%। मैं आपको हमेशा कह के आपके 15% से ऊपर रिटर्न ऑफ इक्विटी और रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड आपको देखने को मिला, तो आप उस कंपनी से बने रह सकते हैं। तो कंपनी किस तरीके से आपको रिटर्न दिया वो देख लीजिए। कंपनी का सेल्स ग्रोथ भी ठीक ठाक है, प्रॉफिट ग्रोथ भी ठीक ठाक है, कंपनी का रिटर्न ऑफ इक्विटी भी ठीक ठाक लेवल में मुझे देखने को मिल रहा है। कंपनी 10 साल में आपको 21% का रिटर्न दिया, 5 साल में भी 21%, 3 साल में 14% और 1 साल में 11%। देख एक ही अच्छा खासा आपको परफॉर्मेंस रिटर्न मिला है। देखिए आप, आप एफडी करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, 5%, मान के चलिए 5.5%। तो आप सालाना आपको 5.5% रिटर्न मिल रहा है, जहाँ पे आपको करीबन करीबन आप मैं लो लेवल में यहाँ पे मैं देखता हूँ तो करीबन 11% ही मान के चलिए, 11% आपको रिटर्न मिला, मतलब आपका डबल से ज़्यादा यहाँ पे रिटर्न मिल रहा है। तो आप इस कंपनी में बने रहेंगे तो आपको फ़ायदा सिर्फ रिटर्न में नहीं, आपको डिविडेंड भी मिलेगा और आपको एक सस्टेनेबल प्रॉफिट भी मिलेगा। तो आशा करता हूँ इस स्टॉक के बारे में पूरा जानकारी मिल चुका है। हाँ, एक चीज़ मुझे दिखाना भूल गया, आप देख लीजिए, मैं यहाँ पे 5 साल के चार्ट ओपन कर देता हूँ। देखिए आप 2018 में क्या हुआ था, 2018 में देखिए यहाँ पे गिरावट हुआ था, उसके बाद आ, उसके बाद थोड़ा सा रिकवरी हुआ और उसके बाद फिर से 2019 में गिरावट, और धीरे धीरे इस तरीके से अप्स एंड डाउन लेकर ही कंपनी चल रहा है। इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दो तो आपको 5 स्टार रेटिंग वाला चार्ट पैटर्न देखने को मिलेगा। तो हमेशा इस टाइप कंपनी से निवेश करने करके रखना, और अभी आपको मौका मिल रहा है, अच्छा खासा सस्ते में इस कंपनी का माल मिल रहा है, तो आप कभी भी खरीदारी कर सकते हैं, जब भी मौका मिले खरीदारी कर लेना, क्योंकि इस कंपनी में जितना हाई लेवल में हो उतना भी खरीदारी करें तो कोई बात नहीं, कंपनी का परफॉर्मेंस ही इस तरीके से है। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेकर, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।